हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? तो जिस तरह से आपको पता है हमारे पास ASP.NET Core 6 की लेक्चर सीरीज चल रही है। तो आज के इस लेक्चर के अंदर हम बात करने वाले हैं ASP.NET Core का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जिसको हम कहते हैं mvc। तो भाई बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है। जब भी आप ASP.NET Core को यूज़ करके अपनी वेब एप्लीकेशन बनाते हो तो उसके अंदर mvc का कॉन्सेप्ट लाजमी इंप्लीमेंट होता है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, जिस तरह से आपको पता है ये मेरा एक नया चैनल है Programentor, तो अगर आपने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लो और इसके साथ बेल का आइकन भी प्रेस कर लो, क्योंकि ASP.NET Core 6 के अंदर और भी बहुत सारी वीडियोस आने वाली हैं। तो ये होगा हमारा पार्ट नंबर 4 और अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई देखो mvc, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, चाहे आप ASP.NET Core की बात करो या किसी और फ्रेमवर्क की बात करो, जिस तरह से PHP का लारावेल है, कोडिग्नाइटर है, और भी जितने मॉडर्न हमारे पास फ्रेमवर्क्स हैं जिसको यूज़ करके आप वेब एप्लीकेशन बनाते हो, उसके अंदर mvc का कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और लाजमी इंप्लीमेंट किया जाता है। ठीक है, तो mvc का कॉन्सेप्ट क्या होता है, आगे आ जाओ। तो यहाँ पे देखो, सबसे पहले अगर मैं आपको बताऊँ 3 बेसिक कंपोनेंट्स ऑफ mvc, मतलब हमारे पास mvc के क्या होते हैं, 3 बेसिक कंपोनेंट्स होते हैं। कौन कौन से? सबसे पहला आता है मॉडल, मतलब यहाँ पे जो mvc है उसके अंदर जो M है, M का क्या मतलब है, मॉडल। और मॉडल किसको रिप्रेजेंट करता है, बिजनेस एंटिटीज को रिप्रेजेंट करता है। बिजनेस एंटिटीज मतलब भाई फॉर एग्जांपल मैंने एक मॉडल बनाया और उसके साथ मैंने अपने डेटाबेस को कनेक्ट किया है। तो अब आपको पता है डेटाबेस के अंदर हम बहुत सारी एंटिटीज बनाते हैं। जिस तरह अगर मैं कोई स्कूल के लिए एप्लीकेशन बना रहा हूँ, ठीक है, तो उसके अंदर कौन कौन सी बिजनेस एंटिटीज होंगी, उसके अंदर एम्प्लॉयज होंगे, उसके अंदर टीचर्स होंगे, उसके अंदर स्टूडेंट्स होंगे, एडमिन होगा, ठीक है। तो इस तरह की जो मैं एंटिटीज बनाऊंगा उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, मॉडल यूज करते हैं। और मॉडल बेसिकली क्या होता है आपको पता है, क्लासेस होती हैं, ठीक है। तो ये पहला बेसिक कंपोनेंट है। फिर उसके बाद होता है हमारा व्यू। व्यू मैं किसे कह रहा हूँ, व्यू जो हमारे HTML के पेजेस होते हैं ना, उसी को बेसिकली क्या कहा जा रहा है, व्यू, जिसके अंदर हम क्या करते हैं, अपनी प्रेजेंटेशन लॉजिक, मतलब यूजर इंटरफेस का जितना भी काम है वो हम कहाँ पे करते हैं, अपने व्यू के अंदर करते हैं। क्योंकि देखो व्यू मतलब जो यूजर है उसको यही व्यू डिस्प्ले होता है, वो इसी व्यू को देखता है, ठीक है। तो जितना भी हमारे पास यूआई का काम है, यूजर इंटरफेस का काम है, वो अपने व्यू में करते हैं। तभी इसको क्या कहा जा रहा है कि इसके अंदर हम अपनी प्रेजेंटेशन लॉजिक लिखते हैं। फिर देखो नेक्स्ट है कंट्रोलर। कंट्रोलर के अंदर हम क्या करते हैं, अपनी बिजनेस लॉजिक लिखते हैं। मतलब हमारी जो भी एप्लीकेशन की मेन लॉजिक होती है वो हम कहाँ लिखते हैं, कंट्रोलर के अंदर लिखते हैं। इसका मतलब कंट्रोलर को अगर मॉडल और व्यू के दरमियान कम्युनिकेशन करवानी है तो वो काम कौन करके देगा, कंट्रोलर करके देगा। मतलब जो भी आपकी इंपॉर्टेंट लॉजिक होती है कि भाई मॉडल से किस तरह से डेटा लेना है, व्यू में किस तरह से पास करना है, ये सारा काम हम क्या करते हैं, कंट्रोलर के थ्रू करते हैं। मतलब कंट्रोलर को आप इस तरह भी कह सकते हो कि वो मॉडल और व्यू के दरमियान में एक ब्रिज होता है। और भाई देखो mvc के अंदर mvc की बैकबोन भी किसको कहा जाता है, कंट्रोलर को कहा जाता है। क्योंकि अगर मैं mvc के अंदर से सिर्फ कंट्रोलर को हटा दूं ना, तो मेरी ये जो पूरी mvc है ये क्या हो जाती है, बेकार हो जाती है। क्योंकि कंट्रोलर का एक जो मेन कॉन्सेप्ट है वो यही है कि वो मॉडल और व्यू के दरमियान आपस में कम्युनिकेशन पैदा करता है। और जब भी आप अपनी एप्लीकेशन को रिक्वेस्ट करते हो ना ब्राउजर पे, उसका जब भी यूआरएल आप रिक्वेस्ट करते हो तो सबसे पहले रिक्वेस्ट भी किसके पास जाती है, कंट्रोलर के पास जाती है, ठीक है। तो एक ये पॉइंट भी आपने याद रखना है। इसका मतलब यहाँ पे देखो आपको एक चीज समझ में आ रही होगी कि यहाँ पे हमारे पास सेपरेशन ऑफ कंसर्न है, मतलब, मतलब डेटाबेस से रिलेटेड जो भी काम है वो हम मॉडल के थ्रू करते हैं, और उसके बाद जो हमारी यूआई का काम होता है, यूजर इंटरफेस का काम होता है, वो व्यू के अंदर करते हैं, और जो भी हमारी लॉजिक होती है, ठीक है, वो हम करते हैं कंट्रोलर के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, सेपरेशन ऑफ कंसर्न, मतलब हर काम हम एक सेपरेट मॉड्यूल के अंदर इंप्लीमेंट कर रहे हैं, ठीक है। फिर आगे आ जाओ, अब यहाँ पे देखो MVC stands for model view controller, ठीक है, ये तो हमें पता है, M stands for model, V stands for view और C stands for controller, ठीक है। फिर आ जाओ next point, it is an architectural design pattern, that means this design pattern is used at the architecture level of an application. इसका मतलब भाई यहाँ पे देखो mvc को क्या कहा जा रहा है, एक आर्किटेक्चरल डिजाइन पैटर्न कहा जा रहा है। इसका मतलब जब भी हम अपनी एप्लीकेशन को बनाएंगे, जब भी हम एप्लीकेशन का आर्किटेक्चर बनाएंगे, जब भी उसका स्ट्रक्चर बिल्डअप करेंगे, तो mvc के कॉन्सेप्ट को यूज करके हम सारा काम करेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो next point, so the point that you are need to remember, मतलब एक पॉइंट है जो आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, और वो क्या है, is MVC is not a programming language. मतलब देखो mvc को बहुत सारे स्टूडेंट्स प्रोग्रामिंग लैंग्वेज समझते हैं, कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ क्या है, एक डिजाइन पैटर्न है। और फिर देखो क्या कह रहा है, MVC is not a framework, मतलब कुछ स्टूडेंट्स, कुछ डेवलपर्स mvc को फ्रेमवर्क भी समझते हैं। mvc याद रखना फ्रेमवर्क नहीं है। ASP.NET Core हमारे पास फ्रेमवर्क है, और ASP.NET Core के अंदर हमारे पास एक टेक्निक है, एक डिजाइन पैटर्न है जिसको क्या कहा जाता है, mvc। तो यहाँ पे देखो यही कह रहा है कि भाई ना तो mvc प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और ना ही ये फ्रेमवर्क है, ये सिंपली क्या है, ये सिंपली हमारे पास एक डिजाइन पैटर्न है। डिजाइन पैटर्न का मतलब कि इस डिजाइन पैटर्न को यूज करके हम अपनी एप्लीकेशन को बिल्डअप करते हैं। फिर आगे आ जाओ, अब यहाँ पे देखो When we design an application, first we create the architecture of the application, and MVC plays an important role in the architecture of that particular application. मतलब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, जब भी हम कोई एप्लीकेशन बनाते हैं, डिजाइन करते हैं, तो सबसे पहले उसका आर्किटेक्चर बनाते हैं, और आर्किटेक्चर हम कैसे बनाएंगे अपनी एप्लीकेशन का, mvc को यूज करके। मतलब फॉर एग्जांपल अगर मैं एक ASP.NET Core की एम्प्टी वेब एप्लीकेशन बनाता हूँ, तो जाहिर बात है उसके अंदर मुझे मॉडल, व्यूज, कंट्रोलर्स के फोल्डर बनाने पड़ेंगे, और मॉडल के अंदर मैं डेटाबेस एंटिटीज का काम करूंगा, व्यू के अंदर मैं अपना सारा यूजर इंटरफेस का काम करूंगा, और कंट्रोलर के अंदर मैं अपनी बिजनेस लॉजिक को इंप्लीमेंट करूंगा, और मॉडल और व्यू के दरमियान किस तरह से इंटरेक्शन करवाना है वो काम भी मैं कंट्रोलर के अंदर करूंगा। तो इसलिए हमारे पास mvc बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया कि mvc को यूज करके हम अपनी एप्लीकेशन के अंदर सेपरेशन ऑफ कंसर्न को इंप्लीमेंट करते हैं, मतलब हर काम हम सेपरेटली मॉड्यूल के अंदर करते हैं, ठीक है। तो अगर इसी चीज को मैं थोड़ा और एक्सप्लेन करूं, यहाँ पे देखो एडवांटेजेस ऑफ SOA, मतलब सेपरेशन ऑफ कंसर्न। तो यहाँ पे देखो पहला point, allows work on individual pieces of the system in isolation. Isolation का मतलब, आइसोलेशन का मतलब होता है अलग से, आइसोलेशन का मतलब होता है सेपरेशन, मतलब जो भी आप अपना काम कर रहे हो, जो भी आप अपनी एप्लीकेशन बना रहे हो, उसको आप अलग-अलग पीसेस में डिवाइड करते हो। जिस तरह से मैंने आपको बताया, मॉडल का काम हम किस लिए करते हैं, डेटाबेस से इंटरेक्शन के लिए। फिर व्यू का काम हम किस लिए करते हैं, यूजर इंटरफेस के लिए। और लॉजिक का काम हम किस में करते हैं, कंट्रोलर के अंदर। और देखो ये एक बहुत अच्छी चीज़ होती है mvc को यूज़ करना, क्योंकि आपने सॉफ्टवेयर हाउसेज में अक्सर सुना होगा कि भाई डेटाबेस डेवलपर अलग होते हैं, ठीक है, हमारे पास फ्रंट एंड डेवलपर्स अलग होते हैं, बैक एंड डेवलपर्स अलग होते हैं, तो उन सब के लिए हमारे पास एक सेपरेट मॉड्यूल होता है जिसके अंदर वो सेपरेटली काम करते हैं। फिर देखो नेक्स्ट पॉइंट, फैसिलिटेट्स रीयूजेबिलिटी। इसका मतलब कि mvc को यूज करके आप क्या कर सकते हो, रीयूजेबिलिटी को भी इंप्लीमेंट कर सकते हो। रीयूजेबिलिटी का क्या मतलब होता है कि भाई आपने एक चीज डिक्लेयर की है और उसी चीज को आप फिर क्या कर सकते हो, अपनी एप्लीकेशन में बार-बार रीयूज कर सकते हो, बार-बार इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये रीयूजेबिलिटी कहाँ कहाँ इंप्लीमेंट होगी mvc के अंदर, उसको भी हम देखेंगे। फिर आ जाओ, ensures the maintainability of a system. भाई जिस तरह मैंने आपको बताया कि भाई सारा काम सेपरेट मॉड्यूल्स के अंदर हो रहा है, सेपरेट कंपोनेंट्स के अंदर हो रहा है, तो भाई अगर मुझे पता है कि मेरे कोई फ्रंट एंड में इशू आ रहा है तो मैं कहाँ पे जाके उसकी मेंटेनेबिलिटी करूंगा, व्यू के अंदर, मतलब व्यू के अंदर मैं उस चीज़ को मैनेज करूंगा, मेंटेन करूंगा। सेम इसी तरह अगर मुझे पता है डेटाबेस रिलेटेड कोई इशू आ रहा है तो मैं मॉडल क्लासेस को जाके इंप्लीमेंट करूंगा, उसके अंदर मेंटेनिंग करूंगा, ठीक है। तो यही पॉइंट यहाँ पे बता रहा है। फिर आ जाओ नेक्स्ट पॉइंट, एंश्योर्स एक्सटेंसिबिलिटी। एक्सटेंसिबिलिटी का मतलब कि भाई फॉर एग्जांपल मैंने एक अपनी कंप्लीट एप्लीकेशन रेडी कर ली है, लेकिन इन द फ्यूचर मुझे उस एप्लीकेशन के अंदर मजीद कुछ चीज़ों को एक्सटेंड करना है, मतलब बढ़ाना है, इंक्रीज करना है अपनी एप्लीकेशन को, तो वो भी मैं बिल्कुल इजी तरीके से कर सकता हूं, क्योंकि मुझे पता है कि अगर मुझे व्यू के अंदर कोई चीज़ें इंसर्ट करनी है, मतलब अगर मुझे अपने यूज़र इंटरफेस के अंदर चीज़ें इंसर्ट करनी है तो मैं व्यू के साथ काम करूंगा। अगर मुझे बिजनेस एंटिटीज मतलब मॉडल के अंदर कुछ और एंटिटीज को ऐड करना है तो मैं मॉडल के साथ काम करूंगा। तो मतलब हमारे पास जो इसकी एक्सटेंसिबिलिटी होती है वो भी बहुत ज़्यादा आसान हो जाती है, एफिशिएंट हो जाती है। फिर देखो next point, enables user to better understand the system. मतलब mvc को जब आप यूज करते हो और जब mvc आपको सेपरेशन ऑफ कंसर्न प्रोवाइड करता है तो इसके थ्रू जो आपका सिस्टम का जो यूजर होता है वो बहुत अच्छे तरीके से आपके सिस्टम को, आपकी एप्लीकेशन को समझता है। तो ये एडवांटेजेस हैं किसके, mvc के सेपरेशन ऑफ कंसर्न के, ठीक है। तो भाई देखो अब मैं आपको इसका mvc का जो वर्क फ्लो होता है ना वो समझाता हूँ, ठीक है। तो वर्क फ्लो समझाने के लिए मेरे पास यहाँ पे एक डायग्राम है, ठीक है, इसको बहुत अच्छे से आपने समझना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हमारे पास यहाँ पे क्या है, मॉडल है, व्यू है, कंट्रोलर है और हमारा यूजर है। यूजर मतलब मैं किसकी बात कर रहा हूँ, जो हमारी एप्लीकेशन को विजिट करता है, जो हमारी वेब एप्लीकेशन को व्यू करता है। तो भाई देखो जो भी यूजर है वो फर्स्ट टाइम क्या करता है कि जो भी हमारी एप्लीकेशन का यूआरएल होता है उसको ब्राउजर में एंटर करता है, मतलब हमारी एप्लीकेशन को रिक्वेस्ट भेजता है। रिक्वेस्ट मतलब हमारी एप्लीकेशन को एक्सेस करना चाह रहा है। तो जब भी वो यूआरएल से रिक्वेस्ट करता है तो रिक्वेस्ट सबसे पहले कहाँ जाती है, याद रखना आपके कंट्रोलर के पास जाती है, ठीक है। मतलब जो भी रिक्वेस्ट करेगा यूजर, वो रिक्वेस्ट सबसे पहले रिसीव कौन करेगा, कंट्रोलर। और फिर कंट्रोलर क्या करता है, कंट्रोलर चेक करता है कि भाई क्या उसके पास मॉडल के अंदर कोई डेटा मौजूद है। अगर मॉडल के अंदर कोई डेटा मौजूद है, मतलब मॉडल अगर डेटाबेस से डेटा ले रहा है, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया था, मॉडल के अंदर हमारे पास ऐसी क्लासेस होती हैं जो हमारे डेटाबेस की एंटिटीज को रिप्रेजेंट करती हैं। डेटाबेस एंटिटीज मतलब जिस तरह से मैंने बताया एम्प्लॉयज हो गया, स्टूडेंट्स हो गया, टीचर्स हो गए, ठीक है। तो अगर मॉडल के अंदर कोई डेटा होता है तो वो डेटा अपडेट कर दिया जाता है, रेंडर कर दिया जाता है कहाँ पे, हमारे व्यू के अंदर। और मॉडल से डेटा लेकर व्यू में रेंडर करवाने का काम किसका होता है, कंट्रोलर का होता है, ठीक है। तो जब कंट्रोलर डेटा लेता है मॉडल से और उसको अपडेट कर देता है, रेंडर कर देता है व्यू में, और फिर वही व्यू हमारे यूजर को क्या हो जाता है, नजर आ जाता है। क्योंकि भाई देखो, यूजर ना तो कंट्रोलर को देख सकता है ना ही मॉडल को देख सकता है। यूजर सिर्फ और सिर्फ किसको देखेगा, व्यू में देखेगा। तो मॉडल का जो भी डेटा है वो हम कहाँ पे रेंडर करवाते हैं, व्यू में रेंडर करवाते हैं, ताकि यूजर उसको देख सके। और मॉडल का जो डेटा है वो व्यू में डिस्प्ले करवाने का काम किसका होता है, कंट्रोलर का होता है, ठीक है। तो ये तो एक सिचुएशन हो गई। अब दूसरी सिचुएशन में क्या होता है कि भाई यूजर जब भी आपकी एप्लीकेशन का यूआरएल को एक्सेस करता है, मतलब जब भी आपकी एप्लीकेशन को रिक्वेस्ट भेजता है, तो वो रिक्वेस्ट जाती है कंट्रोलर के पास। लेकिन अगर हमारे पास मॉडल मौजूद नहीं है, मतलब मॉडल हमारे पास अगर मौजूद नहीं है, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है हमारे पास एप्लीकेशन में मॉडल नहीं होता, मतलब मोस्टली हम वहां पे स्टैटिक काम कर रहे होते हैं, तो अगर हमारे पास मॉडल नहीं है तो कंट्रोलर क्या करता है, डायरेक्ट अपना व्यू डिस्प्ले करवा देता है किसको, यूजर को, ठीक है। मतलब समझ में आ रहा है, जब भी यूजर रिक्वेस्ट भेजता है कंट्रोलर में और कंट्रोलर देखता है कि भाई मॉडल के पास डेटा नहीं है, तो यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, इफ नो डेटा, तो फिर डायरेक्ट कंट्रोलर क्या करता है, हमारे व्यू को डिस्प्ले करवा देता है किसको, हमारे यूजर को, ठीक है। तो ये जो वर्क फ्लो है ये आपने बहुत अच्छे से अपने माइंड में रखना है, क्योंकि अगर आपको ये माइंड में आ गया तो आपको ASP.NET Core MVC application बनाना बहुत ज्यादा आसान लगेगा, ठीक है। तो देखो ये तो मैंने आपको mvc के बारे में बताया ना, लेकिन अगर मैं इसी एग्जाम्पल को एक रियल लाइफ एग्जाम्पल के साथ कंपेयर करता हूं, तो जब आप उस रियल लाइफ एग्जाम्पल को अच्छे से समझ जाओगे तो आप कभी भी mvc का कॉन्सेप्ट नहीं भूलोगे। और वो रियल लाइफ एग्जाम्पल क्या है, यहाँ पे देखो रेस्टोरेंट की एग्जाम्पल हमारे पास मौजूद है। भाई देखो रेस्टोरेंट में क्या होता है, हमारे पास कोई ना कोई कस्टमर आता है, तो ये जो आपको बंदा नजर आ रहा है ये क्या है, ये बेसिकली कस्टमर है। और यहाँ पे देखो ये जो आपको नजर आ रहा है ये क्या है, वेटर है। और फिर राइट साइड पे जो आपको नजर आ रहा है ये क्या है, ये हमारा शेफ है। तो भाई देखो ये जो कस्टमर है ये क्या है बेसिकली, ये आपके पास एक व्यू है। और ये जो वेटर है, इस वेटर को मैं क्या कह रहा हूँ, कंट्रोलर। और ये जो हमारे पास शेफ है इसको मैं क्या कह रहा हूँ, मॉडल। तो भाई देखो रेस्टोरेंट के अंदर क्या होता है, जो भी कस्टमर होता है वो अपना ऑर्डर किसको लिखवाता है, वो ऑर्डर लिखवाता है वेटर को। और फिर वो जो ऑर्डर होता है वो वेटर कहाँ पे लेके जाता है, शेफ के पास लेके जाता है। और शेफ वो ऑर्डर क्या करता है, प्रिपेयर करता है, ठीक हो गया। और जब शेफ वो ऑर्डर बना लेता है तो शेफ वो ऑर्डर किसको देता है, वेटर को देता है। और फिर वेटर जाके वो ऑर्डर किसको दे देता है, हमारे कस्टमर को दे देता है, क्लाइंट को दे देता है।
इसका मतलब यहाँ पे देखो कस्टमर और शेफ के दरमियान में कौन है हमारे पास? वेटर। क्योंकि भाई देखो जो हमारे पास कस्टमर है वो वेटर को ऑर्डर देता है ना, ऐसा तो नहीं होता ना कि कस्टमर डायरेक्ट किचन में जाएगा, शेफ को बोलेगा हाँ भाई ये चीज बना दो, ऐसा तो नहीं होता ना किसी भी रेस्टोरेंट में। मतलब आपके पास जो कस्टमर है और शेफ है इसके दरमियान में जो कम्युनिकेशन करवाता है वो कौन होता है? वेटर होता है। सेम इसी तरह जो हमारे पास व्यू है, व्यू और मॉडल डायरेक्ट कम्युनिकेशन आपस में नहीं कर सकते, इन दोनों की कम्युनिकेशन कौन करवा के देता है? कंट्रोलर करवा के देता है। इसका मतलब व्यू को अगर मॉडल से कोई डेटा चाहिए, मतलब डेटाबेस से कोई डेटा चाहिए, तो वो रिक्वेस्ट किससे करता है? कंट्रोलर से। कंट्रोलर क्या करता है? मॉडल से, मतलब डेटाबेस से डेटा गेट करता है और फिर व्यू को ला के दे देता है। तो अब खुद सोचो, अगर मैं यहां से ये जो वेटर है, ये जो कंट्रोलर है, अगर मैं इसको हटा दूं तो क्या हमारे पास ये एग्जाम्पल सही होगी? नहीं, बिल्कुल भी ये एग्जाम्पल सही नहीं होगी। तो ये mvc की एक रियल लाइफ एग्जाम्पल है। अगर आप इसको अच्छे से समझ जाते हो तो आप mvc का कॉन्सेप्ट कभी भी नहीं भूलोगे, ठीक है। तो इसका कंक्लूजन क्या है कि व्यू और मॉडल में जो कम्युनिकेशन करवा के देता है वो कौन करवा के देता है? कंट्रोलर। क्योंकि अगर व्यू को मॉडल से डेटा चाहिए तो व्यू किसको रिक्वेस्ट भेजेगा? कंट्रोलर को भेजेगा, और कंट्रोलर मॉडल से डेटा लेके कहां पे डिस्प्ले करवा देगा? व्यू में डिस्प्ले करवा देगा। लेकिन अगर मॉडल को डेटा चाहिए व्यू से तो मॉडल भी किसको रिक्वेस्ट भेजेगा? कंट्रोलर को भेजेगा, और कंट्रोलर व्यू से डेटा लेके कहां पे डिस्प्ले करवाएगा? मॉडल में डिस्प्ले करवाएगा। जिस तरह व्यू में हम फॉर्म बनाते हैं ना, और जब भी हम फॉर्म को सबमिट करेंगे तो रिक्वेस्ट किसके पास जाएगी? कंट्रोलर के पास जाएगी, और वो डेटा, फॉर्म का डेटा कहां पे स्टोर हो जाएगा? मॉडल के थ्रू हमारे डेटाबेस में स्टोर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया इसकी एक रियल लाइफ एग्जाम्पल। अच्छा, फिर अगर मैं इसी एग्जाम्पल को थोड़ा सा और इलेबोरेट करता हूँ, ठीक है, यहाँ पे देखो एक और डायग्राम है, मतलब यहाँ पे देखो क्लाइंट, क्लाइंट मतलब क्लाइंट मशीन कह सकते हो आप, इसको ब्राउजर कह सकते हो जो हमारा यूजर यूज करता है। तो मतलब समझो ये एक ब्राउजर है, क्लाइंट मशीन है, तो यहां से यूजर रिक्वेस्ट भेज रहा है, तो वो रिक्वेस्ट किसके पास जाएगी? कंट्रोलर के पास जाएगी, और कंट्रोलर ही वापस रिस्पॉन्स भेजेगा किसको? हमारे क्लाइंट को, हमारे ब्राउजर को, हमारे यूजर को, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखो जब क्लाइंट रिक्वेस्ट भेजता है कंट्रोलर को, तो कंट्रोलर यहाँ पे देखो मॉडल से डेटा लेता है, और मॉडल यहाँ पे देखो कहां से डेटा ले रहा है? डेटाबेस से डेटा ले रहा है, ठीक है। और फिर मॉडल क्या करता है? वो डेटा व्यू में डिस्प्ले करवाता है, और वो व्यू कंट्रोलर फिर कहां पे रिस्पॉन्स में भेज देता है? क्लाइंट में रिस्पॉन्स में भेज देता है, ठीक है। मतलब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है कि जो भी क्लाइंट रिक्वेस्ट भेजेगा तो कंट्रोलर क्या करेगा? व्यू को कॉल करेगा, और व्यू का डेटा कहां से आएगा? मॉडल से, और मॉडल का डेटा कहां से आ रहा है? डेटाबेस से, ठीक है। तो जब डेटाबेस का डेटा हमारे मॉडल में आ जाएगा तो मॉडल से वो डेटा कहां चला जाएगा? व्यू में चला जाएगा, और फिर वो व्यू कंट्रोलर किसको डिस्प्ले करवा देगा? हमारे क्लाइंट को डिस्प्ले करवा देगा, यूजर को डिस्प्ले करवा देगा। तो ये भी एक mvc का बहुत अच्छा वर्क फ्लो है, इसको भी समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ये था हमारा mvc का कॉन्सेप्ट। तो भाई देखो यहाँ पे मैंने mvc को डायग्राम और थ्योरी से आपको समझाया है। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर जब हम अपना फर्स्ट प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेंगे, क्योंकि अभी तक हमने फर्स्ट प्रोजेक्ट क्रिएट नहीं किया ASP.NET Core 6 को यूज करके, तो जब हम अपना फर्स्ट प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेंगे उसके बाद हम क्या करेंगे, यही जो mvc का कॉन्सेप्ट है, इसी को यूज करके हम अपनी वेब एप्लीकेशन को क्या करेंगे, बिल्ड करेंगे। तो इस कॉन्सेप्ट को बहुत ज्यादा अच्छे से आपने समझना है। तो यहाँ पे हमारे पास ये हो गया है लेक्चर कंप्लीट। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब करना, शेयर करना और बेल का आइकन लाजमी प्रेस करना, क्योंकि बहुत सारी वीडियोस आगे आने वाली हैं। तो अगर इस लेक्चर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में मुझसे ज़रूर पूछ लेना। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए देखते रहिए मेरा चैनल Programentor।